नमस्कार दोस्तों, न्यू लाइफ क्लासेस में आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत स्वागत है। आज हमारा Modern history का इलेवेंथ चैप्टर है। वीडियो डालने में थोड़ी लेट हो गई, बहुत बिजी था मैं, इसलिए थोड़ा लेट वीडियो डाल रहा है। दस चैप्टर हमने कर लिए हैं और बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है Modern history. सभी एग्जाम्स में इतिहास से अगर क्वेश्चन आते हैं तो आधुनिक इतिहास से ज़रूर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो कांग्रेस का जब विभाजन हुआ था तो दो भागों में बट गया था। 1907 में कांग्रेस का विभाजन हुआ, नरम दल और गरम दल दो भागों में बट गया था। तो इस चैप्टर में इसके बारे में हम लोग बात करेंगे। साथ ही साथ 1906 में Muslim league की स्थापना हुई थी, तो इसके बारे में भी हम लोग बात करेंगे। और दिल्ली दरबार का आयोजन हुआ था लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय के काल में जब वायसराय था, तो वहाँ उसके बारे में बात करेंगे। लखनऊ समझौता जब हुआ था 1916 में, और होम रूल जब चलाया था Bal Gangadhar Tilak और Annie besant ने, सभी के बारे में हम लोग बात करेंगे। एक ही वीडियो में सब कुछ हम लोग पढ़ लेंगे। सभी महत्वपूर्ण प्रश्न हैं, सभी एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। और रेलवे एनटीपीसी का एग्जाम आने वाला है, साथ ही साथ सीजीएल के एग्जाम्स 2 मार्च से आपके शुरू होने वाले हैं, सभी को पता है। जितने भी परीक्षार्थी हैं, परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं, ठीक है। पहला क्वेश्चन हमारा है कि कांग्रेस के किस अधिवेशन में, यह हमारा जो चैप्टर है नरम दल और गरम दल से संबंधित है। कांग्रेस का विभाजन जब हुआ था 1907 में सूरत अधिवेशन में, ठीक है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का विभाजन हो गया था। तो वहाँ से क्वेश्चन मैंने कुछ उठाए हुए हैं, इसको पहले आप लोग देखिए, उसके बाद हम लोग और भी कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करेंगे। तो कांग्रेस के किस अधिवेशन में दादा भाई नौरोजी द्वारा प्रथम बार स्वराज की मांग की गई थी? 1906 का जो कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था उसमें सबसे पहले दादा भाई नौरोजी ने, जिनको कि grand old man of India कहा जाता है, उन्होंने स्वराज की मांग की थी। अगला क्वेश्चन है, ब्रिटिश पार्लियामेंट में चुने जाने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? तो ब्रिटिश पार्लियामेंट में चुने जाने वाले पहले भारतीय थे दादा भाई नौरोजी। गरम दल और नरम दल के रूप में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का विभाजन कब हुआ था? सूरत अधिवेशन 1907। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप लोग ध्यान देंगे, बार बार परीक्षाओं में यह क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। अगला क्वेश्चन है, वर्ष 1907 के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का विभाजन का मुख्य कारण क्या था? तो इसका सबसे मुख्य कारण यह था कि अंग्रेजी सरकार के साथ नरमपंथियों की वार्ता करने की क्षमता के बारे में चरमपंथियों में विश्वास का अभाव था। जो चरमपंथी थे, जो गरम दल वाले थे, जिसमें कि प्रमुख नेता थे लाल बाल पाल, लाला लाजपत राय, बिपिन चंद्र पाल और Bal Gangadhar Tilak, उन लोगों को यह पसंद नहीं था जैसे कि अंग्रेजों के सामने गिड़गिड़ाना, अपनी बातों को उनके समक्ष गिड़गिड़ाते हुए रखना, यह गरम दल वालों को पसंद नहीं था, ठीक है। और आपको पता हुआ कांग्रेस में, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में जब अध्यक्ष पद की बात होती थी तो गरम दल के किसी भी सदस्य को अध्यक्षता नहीं मिल पाती थी, बहुत ही संघर्ष करना पड़ता था। और गरम दल के जितने भी तीन मुख्य नेता थे, लाल बाल पाल या हम कहें लाल लाजपत राय, Bal Gangadhar Tilak, बिपिन चंद्रपाल, इनमें से सिर्फ लाला लाजपत राय ही अध्यक्ष पद के लिए चुने गए थे। तो यह भी क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि लाला लाजपत राय, बिपिन चंद्र पाल और Bal Gangadhar Tilak में से ऐसे कौन से नेता थे जिनको भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष चुना गया था? तो वह सिर्फ और सिर्फ लाला लाजपत राय ही थे, क्योंकि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में उदारवादी नेताओं की बहुत ही भरमार थी। गरम दल का कोई भी सदस्य अध्यक्ष पद के लिए चुना जाना लगभग ही असंभव था, ठीक है। तो नरम दल वालों को ही लगभग चुना जाता था अध्यक्ष पद के लिए, ठीक है। अगला क्वेश्चन हम लोगों का है, 1907 का जब सूरत अधिवेशन हुआ था तो उग्रवादी दल के किसे अध्यक्ष बनाना चाहते थे? तो यह लाला लाजपत राय को अध्यक्ष बनाना चाहते थे, लेकिन बनाया गया किसे? तो बनाया गया रास बिहारी घोष को, जो कि नरम दल से थे। 1907 के अधिवेशन में उदारवादियों की इच्छानुसार किसे अध्यक्ष चुना गया? तो रास बिहारी घोष को चुना गया, जो कि नरम दल से थे। लेकिन उग्रवादी जो दल था, जो गरम दल था, वह किसे बनाना चाहते थे? लाला लाजपत राय को बनाना चाहते थे, लेकिन बन, बनाया किसे गया? रास बिहारी घोष को, ठीक है। क्योंकि मैंने कहा कि नरम दल वालों की भरमार थी, इसीलिए अध्यक्ष उसी को बनाया जाता था जिसकी उसमें अधिकता होती थी कांग्रेस में, और अधिकता नरम दल वालों की थी, इसीलिए रास बिहारी घोष को बनाया गया। अगला क्वेश्चन है, 1905 में कांग्रेस बनारस अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की? गोपाल कृष्ण गोखले ने की। गोपाल कृष्ण गोखले को महात्मा गांधी का राजनैतिक गुरु भी माना जाता है, यह क्वेश्चन पूछा जाता है परीक्षाओं में। अगला क्वेश्चन हमारा है, 1906 में का, कोलकाता कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्षता किसके द्वारा की गई? दादा भाई नौरोजी के द्वारा। स्वराज शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसके द्वारा किया गया? दयानंद सरस्वती के द्वारा। अगला क्वेश्चन हमारा है, Muslim league और दिल्ली दरबार का जब आयोजन हुआ था उससे संबंधित क्वेश्चंस की हम लोग देख लेते हैं। यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ऑल इंडिया Muslim league की स्थापना किसके नेतृत्व में की गई? यह ऑल इंडिया Muslim league की स्थापना ढाका के नवाब सलीम उल्लाह खां के नेतृत्व में की गई। और 1906 में जब Muslim league की स्थापना हुई ढाका में, तो इसके सबसे पहले अध्यक्ष कौन थे? आगा खां को बनाया गया सबसे पहला अध्यक्ष। तो यह क्वेश्चन पूछा जाता है। 1906 में Muslim league की स्थापना हुई, कहाँ पर हुई? ढाका में हुई, और इसके सबसे पहले अध्यक्ष कौन चुने गए? आगा खां। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, 1906 में लॉर्ड मिंटो के शिमला में मिले मुसलमानों के शिष्टमंडल ने क्या प्रार्थना की? तो शिमला में जो शिष्टमंडल मिला था मुसलमानों का लॉर्ड मिंटो से 1906 में, उन्होंने मुसलमानों के लिए पृथक निर्वाचक वर्ग की मांग की थी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा 1908 में अखिल भारतीय Muslim league की एक लंदन शाखा की स्थापना किसके द्वारा की गई? सैयद अमीर अली के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन, दिल्ली दरबार में बंगाल विभाजन को रद्द करने तथा बंगाल की राजधानी को कोलकाता से दिल्ली स्थानांतरित करने की घोषणा किसके द्वारा की गई? लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय के टाइम में। यह भारत का वायसराय था। एक अप्रैल 1912 को दिल्ली को राजधानी बना दिया गया, ठीक है। इससे पहले कोलकाता होती थी भारत की राजधानी। नेक्स्ट क्वेश्चन, 1912 में लॉर्ड हार्डिंग पर बम फेंकने की घटना के संबंध में किन क्रांतिकारियों को फांसी की सजा दी गई? मास्टर अमीर चंद्र, अमीर चंद्र है यह, अभी नहीं रहेगा, अमीर चंद्र, अवध बिहारी लाल और भाई बाल मुकुंद को। नेक्स्ट क्वेश्चन, लॉर्ड मिंटो सुधार बिल कब पारित किया गया? 1909 में। और यह 1909 का जो बिल था इसमें क्या व्यवस्था की गई? सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व की व्यवस्था। तो यह बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यह पहला बिल था या कहें कि इंडियन काउंसिल एक्ट था जिसमें सबसे पहले सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व की व्यवस्था की गई 1909 में। इसे मार्ले मिंटो सुधार बिल भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ब्रिटिश काल में दिल्ली के पहले भारत की राजधानी क्या थी? तो दिल्ली से पहले भारत की राजधानी कोलकाता थी और जब बंगाल का विभाजन रद्द किया गया, दिल्ली आयोजन, दिल्ली दरबार का आयोजन किया गया, तो लॉर्ड हार्डिंग के ही शासनकाल में या कहें जब वह वायसराय थे तभी यह घोषणा की गई कि अब से 1912 से 1 अप्रैल 1912 से कोलकाता के बजाय अब दिल्ली जो है भारत की राजधानी होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, 1911 में दिल्ली के राजदरबार का आयोजन किसके स्वागत में किया गया? तो इंग्लैंड के सम्राट जॉर्ज पंचम और महारानी मैरी के स्वागत में दिल्ली दरबार का आयोजन किया गया था 1911 में। और तभी यह घोषणा की गई कि बंगाल का विभाजन रद्द किया जाता है। बंगाल का विभाजन किया किसने था? तो लॉर्ड कर्जन के 1905 में जब लॉर्ड कर्जन वायसराय था तब बंगाल का विभाजन की घोषणा की गई थी। और रद्द कब किया गया? लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय के टाइम में जब दिल्ली दरबार का आयोजन किया गया 1911 में। नेक्स्ट क्वेश्चन, ब्रिटिश शासन के दौरान बिहार को एक अलग प्रांत का दर्जा कब प्राप्त हुआ? 1912 में। लखनऊ समझौते से क्वेश्चन देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन है, 1916 में Muslim league और कांग्रेस के मध्य समझौता हुआ, यह किस नाम से जाना जाता है? तो जो Muslim league और कांग्रेस के मध्य समझौता हुआ था 1916 में, वह लखनऊ समझौता या कांग्रेस लीग योजना के नाम से जाना जाता है। अतिवादियों और उदारवादियों के पुनर्मिलन की प्रक्रिया में प्रमुख भूमिका किसने निभाई थी? या अगर हम कहें तो गरम दल और नरम दल के पुनर्मिलन की प्रक्रिया में प्रमुख भूमिका किसने निभाई थी? Annie besant ने। Annie besant भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष भी थी, इसको भी आप लोग ध्यान देंगे, और यह आयरलैंड की थी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष Annie besant थी। अगर आपसे पूछे प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की, तो वो थी सरोजनी नायडू। ठीक है, अगला क्वेश्चन, 1916 के लखनऊ Congress adhiveshan की अध्यक्षता किसके द्वारा की गई? अंबिका चरण मजूमदार के द्वारा। लखनऊ समझौते का विरोध किसके द्वारा किया गया? मदन मोहन मालवीय के द्वारा।
1916 के लखनऊ अधिवेशन में लिया गया मुख्य दूरगामी परिणाम वाला निर्णय क्या था? तो मुस्लिम लीग की जो मांग थी कि पृथक निर्वाचन क्षेत्र हमें चाहिए, उसको स्वीकार कर लिया गया कांग्रेस के द्वारा। तो यह सबसे बड़ा दूरगामी परिणाम था 1916 का जो लखनऊ समझौता हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, गणपति उत्सव उन्नीस सौ अठारह सौ तिरानवे और शिवाजी महोत्सव अठारह सौ पंचानवे प्रारंभ करने का श्रेय किसे जाता है? Bal Gangadhar Tilak. Bal Gangadhar Tilak ने ही गणपति उत्सव और शिवाजी महोत्सव, खास करके गणपति महोत्सव को की बात की जाए तो इसे राष्ट्रीय स्तर पर प्रसिद्ध करने का श्रेय Bal Gangadhar Tilak को जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बर्मा के मांडले जेल में तिलक ने कौन सी पुस्तक लिखी? गीता रहस्य। गीता रहस्य बहुत ही इंपॉर्टेंट पुस्तक है। यह पूछा जाता है परीक्षा में किसके द्वारा लिखी गई, तो यह मांडले जेल में लिखी गई पुस्तक है जो कि Bal Gangadhar Tilak ने लिखी है। पंजाबी नामक अखबार और अनहैप्पी इंडिया के लेखक कौन है? लाला लाजपत राय। अगला क्वेश्चन, होम रूल संस्था से संबंधित देख लेते हैं, जिसमें पहला क्वेश्चन है, सबसे पहले आयरलैंड में होमरूल लीग की स्थापना किसके द्वारा की गई? रेडमंड द्वारा। भारत में 1916 में प्रारंभ होम रूल आंदोलन के समय भारत के वायसराय कौन थे? चार्ल्स लॉर्ड चेम्सफोर्ड जो थे उस समय भारत के वायसराय थे 1916 में, जब होम रूल आंदोलन प्रारंभ किया गया। होमरूल लीग आंदोलन सर्वप्रथम किसके द्वारा प्रारंभ किया गया? Annie besant के द्वारा। और इनका क्षेत्र जो था वह मद्रास और तमिलनाडु था। जो Annie besant का होमरूल लीग आंदोलन था वह राष्ट्रीय स्तर पर था, लेकिन अगर बात की जाए अगर Bal Gangadhar Tilak के होम रूल की तो वह सीमित क्षेत्र में था। ठीक है, इसको भी आप लोग ध्यान देंगे। Annie besant द्वारा स्थापित होम रूल का मुख्यालय क्या था? मद्रास में। होम रूल आंदोलन भारत के स्वतंत्रता संग्राम में एक नए चरण का प्रारंभ का प्रतीक है, क्योंकि इसने देश के सामने स्वशासन की एक ठोस योजना रखी। अगस्त प्रस्ताव की घोषणा कब की गई? 1917 में। उदारवादियों ने अगस्त प्रस्ताव को क्या कहा? भारत का मैग्ना कार्टा, क्योंकि इसमें सरकार की स्थापना की बात की गई थी जिसमें शासक जनता के निर्वाचित सदस्यों के प्रति उत्तरदायी हो। रोलेट एक्ट की स्थापना का मुख्य उद्देश्य क्या था? भारत में क्रांतिकारी आंदोलन की जांच करना। रोलेट एक्ट जब भारत में आया था ब्रिटिश शासन के द्वारा, तो इसका मुख्य उद्देश्य था भारत में क्रांतिकारी आंदोलन की जांच करना। तिलक द्वारा स्थापित होम रूल का विस्तार मुख्य रूप से किस क्षेत्र में था? तो यह महाराष्ट्र और कर्नाटक में था। तिलक द्वारा जो स्थापित होम रूल था उसका विस्तार जो था सीमित क्षेत्रों में था। Annie besant द्वारा मद्रास में स्थापित अखिल भारतीय होमरूल लीग का सचिव किसे बनाया गया? जॉर्ज अरुडेल को। Next question, home rule league में प्रवेश की अनुमति किसके सदस्यों को नहीं थी? गोपाल कृष्ण गोखले द्वारा स्थापित सर्वेंट ऑफ सोसाइटी इंडिया के जो सदस्य थे उनको होमरूल लीग में प्रवेश नहीं दिया जाता था।
यहाँ पर आपको यह भी ध्यान देना है कि servant servant of India society की स्थापना किसने की थी? तो सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना गोपाल कृष्ण गोखले ने दी थी, की थी, जो कि भारत के जो महात्मा गांधी हैं उनके राजनीतिक गुरु थे। तो यह बार बार परीक्षाओं में पूछा जाता है। यहाँ पर यह बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको मिल रहा है कि सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना गोपाल कृष्ण गोखले ने की थी। प्रथम विश्व युद्ध के दौरान कौन सा आंदोलन भारत में लोकप्रिय हुआ था? होम रूल आंदोलन। तो यह सारे के सारे क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट हैं जो कि कांग्रेस के विभाजन से संबंधित, साथ ही साथ Muslim league की स्थापना और उससे संबंधित क्वेश्चंस, और जब लखनऊ समझौता हुआ और साथ ही साथ होम रूल आंदोलन से संबंधित जितने भी क्वेश्चन बन सकते थे, पूर्व में जितने भी क्वेश्चन पूछ पूछे गए हैं उन सारे के सारे क्वेश्चंस को इसमें सम्मिलित किया गया है और भविष्य में आने की जो क्वेश्चंस की संभावना है उनको भी मैंने शामिल किया है। ठीक है, तो इतने क्वेश्चन आपके लिए पर्याप्त हैं इन सारे चैप्टर्स।